इस वक्त जो ये सकल हिंदू समाज का ये मूर्चा है आप देख सकते हैं कि वासी के मेडिल में पहुंच चुका है हजारों लोग तकरीबन तीन हजार से जादा लोग इस मूर्चे में सामिल हो रहे हैं एक ही मांग है जिहाद के खिलाब कानून बनाया जाए लेंड जिहाद को रोका जाए दर्मांतरन के खिलाप कोई ठोस कदम उठाया जा और इन तमाम मांगों को लेकर सड़क पर हजारों लोग इस वक्त चल रहें यह सकल हिंदू समाज का मोर्चा है जो विबिन मांगों को लेकर आज सड़क पर उत्रा हुआ है और इस वक्त आप देख सकते हैं कि हमारे साथ बीजेपी की विधायक जो हैं बेलापूर की मन्दा ताई मात्रे भी इस पूरे भबेरेली को समर्थन दे रहे हैं ताई क्या काना चाहेंगी आज सकल हिंदू समाज सड़क पर उत्रा हुआ है तमाम मांगे हैं उन मांगों को किस दर से आप समर्थन करें यह मौर्चा पहले ही निकलना चाहिए ता आपने देखा होगा दे चार सालो में जो महाराष्ट्र में है पूरे देश में है जो लड़किया महिलाओं की чो हत्या हो रही है जिस प्रकार से हत्या हो रही है वो निशेदार्त है में तो जाती हूँ सरकार ने नहे कानून बनाना चाहिए ये कानून बनाना के लिए हम लोग सब हिंदू संगटना एक साथ आ जा गई है और आज ये संगटना एक साथ आकर इस संगटना के माध्यम से सरकार ने सोचना चाहिए कि काईदा बनना चाहिए और ये जो अमारी लड़किया है जिसके दीन दाणे उसको मारा जाता है उनको काटा जाता है वो कही न कही उसकी धाशत इस देश में होनी चाहिए और आज का ये मोर्चा जो है इस मोर्चे के माध्यम से हम देश के प्रधान मंत्री हो चाहे गराम मंत्री हो उनको भी ये बता चाहते हैं कि कितना बड़ा अक्रोश हो रहा है और समाज कोई भी हो हम समाज के किलाप नहीं है हम कोई जाती धर्म के किलाप नहीं है हम यही कहना चाहते हैं कि यह जो कानून है एक कानून की धहसत होनी चाहिए इस कानून की दहसत होनी चाहिए जिस सरह से आक्रोश है उस आक्रोश के जर्येक संकेत देने की सरकार और प्रशाषन को कोसिस है कि हिंदू बेटियों के अब सरक्षा जरूरी हो गई है चाहे हो जिस भी माद्यम से हो आब इस भावना को किस तरह से देख रहे हुए मैं इस भावनाओं को एक मा की और से देख रहे हूँ, मेरे घर में भी बेटी है, मेरे घर में भी पोती है, कल यही प्रसंग हमारे घर में अगर आ गया, तो हम क्या करेंगे, इसके लिए कानून की दहशत, पुलीस की दहशत होना बहुत जरूरी है। नहीं हो सकेगी।